नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities, आपके साथ मैं हूं मुस्कान। बिहार की जो छात्राएं हैं, बिहार की जो बेटियां हैं, उन सभी के लिए खुशखबरी है, क्योंकि जितने भी बिहार की जो छात्राएं थी, जितने भी उनकी जो प्रोत्साहन राशि थी जो लंबित हो रखी थी, अब उन सभी को बिहार सरकार ने है जो जारी कर दिया है। आपको बता दें कि बिहार सरकार ने बीस हज़ार से ज़्यादा छात्राओं के जो प्रोत्साहन राशि थे उन सभी को जारी कर दिया है और इसको लेकर बिहार सरकार ने 50 करोड़ रुपए का है जो आवंटन किया है। आपको मैं ये खबर विस्तार से बता देती हूँ कि लंबे समय से स्नातक उत्तीर्ण छात्राओं के लिए प्रोत्साहन राशि लंबित थी, लेकिन अब बिहार सरकार ने है जो एक साथ बीस हज़ार से ज़्यादा स्नातक पास छात्राओं के लिए प्रोत्साहन राशि जारी कर दी है। इसके लिए राज्य सरकार ने 50 करोड़ रुपए का आवंटन कर दिया है। वहीं बिहार की जो सरकार है वो बीस हज़ार छात्राओं के लिए प्रोत्साहन राशि है जो जारी कर रही है। और आपको बता दूं कि ये जो अप्रैल 2028 से 31 मार्च 2021 तक के जो स्नातक पास छात्राएं के लिए पच्चीस पच्चीस हज़ार की राशि उन्होंने जारी की है। तो वहीं नीतीश सरकार ने इस योजना में वर्ष 2021 से 22 में राशि बढ़ाकर 25 से पचास हज़ार कर दी है। दरअसल विश्वविद्यालयों और अंगीभूत महाविद्यालयों में संबद्धता प्राप्त महाविद्यालयों और अल्पसंख्यक महाविद्यालयों से उत्तीर्ण छात्राओं के प्रमाण पत्रों का वेरिफिकेशन नहीं होने की वजह से, वेरिफिकेशन में देरी की वजह से राशि मिलने में देरी हुई थी। हालांकि पूरे मामले पर शिक्षा विभाग ने सभी विश्वविद्यालयों को 31 दिसंबर तक लंबित आवेदनों को वेरिफिकेशन करने का निर्देश दिया है और वेरिफिकेशन में देरी करने पर कड़ी कार्रवाई की चेतावनी भी दी है। आपको बता दूं कि बिहार जो सरकार लगातार है जो जितनी भी छात्राएं हैं उसको आगे बढ़ाने में है जो आगे बढ़ाने की बात करती है, तो वहीं बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए सरकार प्राइमरी से लेकर उच्च शिक्षा तक के जहां महत्वाकांक्षा योजनाओं के लिए छात्राओं को शिक्षा से जोड़ने का काम कर रही है, तो वहीं इसका व्यापक असर भी दिखाई पड़ रहा है। खासकर मैट्रिक के बाद उच्च शिक्षा में दाखिला लेने के अनुपात में काफ़ी हद तक वृद्धि देखी जा रही है और लड़कियां अब किसी भी हालात में प्रोत्साहन राशि के बाद स्नातक से पहले की पढ़ाई नहीं छोड़ रही है। आपको बता दूं कि बिहार की जो नीतीश सरकार ने एक साथ बिहार की बीस हज़ार छात्राओं के लिए प्रोत्साहन राशि जारी की है। अप्रैल 2028 से जितने भी 31 मार्च 2021 तक की स्नातक पास छात्राएं थी उन सभी को पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये राशि दिया जाएगा, लेकिन जितने भी 21 से 22 में जो पास हुई हैं उन सभी को बढ़ाकर 25 से पचास हज़ार की राशि दी जाएगी। तो ये एक बड़ा फैसला बिहार सरकार ने लिया है। उन्होंने है जो 50 करोड़ का आवंटन किया है उन सभी छात्राओं को प्रोत्साहन राशि देने के लिए। जो भी छात्राएं जो है जो बार बार अपने कॉलेज का चक्कर लगा रही थी इन राशि के प्राप्ति के लिए, उन सभी के लिए ये खुशखबरी है कि अब उनको है जो बार बार है जो प्रोत्साहन राशि लेने के लिए कॉलेज का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। तो खैर इस खबर में इतना ही। बने रहे Live Cities के साथ और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे Facebook पेज को लाइक करें। धन्यवाद।